studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों Uttarakhand में सरकार एक बड़ा कदम लेने जा रही है। मैं आपको बता दूं कि भारत में इकलौता गोवा ऐसा राज्य है जहां पर आपको Uniform Civil Code देखने को मिलता है, लेकिन अब Uttarakhand में भी 5 फरवरी को जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो यूसीसी का बिल पास करेगी। ये आप देख सकते हैं, Uttarakhand likely to pass UCC bill in assembly session. तो इसको हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, Uttarakhand में यूसीसी को लेकर कब से क्या चीजें हुई हैं, बीजेपी की जो सरकार है वहां पर उन्होंने क्या बोला है और ये बिल पास होने से क्या बदलाव होने वाला है Uttarakhand के अंदर, ये सब कुछ हम जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कल से हमारा फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है। मतलब ये एक ऐसा बैच है जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको सिंगल बैच में कराया जाता है। इसको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है आपको कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। और मान लीजिए अगर आप इस साल प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे हैं तो प्रीलिम्स क्रैक करने के लिए एस आई पी प्लस ये वाला बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या होने जा रहा है। देखिए 5 फरवरी को एक स्पेशल सेशन बुलाया गया है Uttarakhand Assembly के द्वारा, जिसके तहत बताया जा रहा है कि जो Uniform Civil Code बिल है उसको पास किया जाएगा। देखिए यहां पर मैं आपको बता दूं, 5 मेंबर की कमेटी बनाई गई थी जिसको लीड किया जा रहा था by former Supreme Court justice Ranjana Prakash Desai ji के द्वारा, और बताया जा रहा है कि इनके द्वारा जो रिपोर्ट है वो 2 फरवरी को सबमिट कर दिया जाएगा। देखो ये जो कमेटी है इनको कई बार एक्सटेंशन दिया गया, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन फाइनली 2 फरवरी को ये लोग रिपोर्ट सबमिट करेंगे और 5 फरवरी को ये जो बिल है यूसीसी का वो ऑलमोस्ट पास हो जाएगा। तो लो इसके बारे में मैं आपको और आगे बताऊंगा। उसके पहले सबसे पहले हमारे लिए जानना जरूरी है कि Uniform Civil Code का मतलब क्या होता है। देखो इसके नाम से आप समझ पा रहे हो कि हम सिविल की बात कर रहे हैं, मतलब कि आज के डेट में अगर हम भारत में बात करें तो जो क्रिमिनल कोड है वो तो आप सबको पता ही है कि वो आपका यूनिफॉर्म है, मतलब चाहे वो किसी भी धर्म से पर्सन हो, ऐसा तो है नहीं कि यहां पर अगर कोई एक जुर्म कर रहा है और हिंदू को उसके लिए अलग सजा हो रही है, मुस्लिम को अलग सजा हो रही है, सिख को अलग सजा हो रही है, क्रिश्चियन को अलग हो रही है। तो क्रिमिनल वाले केस में तो आप सबको पता है कि यूनिफॉर्म है, जो जैसा करता है जिस तरह की सजा सुनाई जाती है वैसा ही होता है। लेकिन यहां पर सिविल मामले में अगर आप देखोगे तो कुछ चीजों में, मैं बात कर रहा हूं कुछ चीजों में, वहां पर जो अलग-अलग रिलीजियस कम्युनिटीज हैं उसके हिसाब से कानून जो है लागू होता है। जैसे कि मैरिज हो गया, डाइवोर्स हो गया, इनहेरिटेंस के जो लॉज हो गए, अडॉप्शन हो गया, इन सब कुछ ऐसे मामले हैं जिसमें अलग-अलग धर्म के हिसाब से जो चीजें हैं भारत के अंदर लागू होती हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, हमारे संविधान के अंदर आपने आपको पता होगा आर्टिकल 44, आर्टिकल 44 ये कहता है कि देश में जो सरकार है उनको कोशिश करनी चाहिए, ये नहीं कहा है कि यहां पर अडॉप्ट करना ही चाहिए, लेकिन हां कोशिश करनी चाहिए कि हम देश को Uniform Civil Code की तरफ ले जाएं ताकि देश में हर एक नागरिक के पास समान अधिकार हो। लेकिन आपको पता ही है कि जो आर्टिकल 44 है वो आपका डीपीएसपी के अंदर आता है, directive principles of state policy. मतलब ये फंडामेंटल राइट की तरह नहीं है। अगर फंडामेंटल राइट के अंदर होता तब तो आप इसको इंप्लीमेंट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते थे, लेकिन यहां पर क्योंकि ये स्टेट के ऊपर छोड़ा गया है, मतलब कि सरकार के ऊपर छोड़ा गया है, इसलिए ये एनफोर्सेबल नहीं है कोर्ट ऑफ लॉ में। यहां पर आर्टिकल 44 में बेसिकली यही बोला गया है कि सरकार को कोशिश करनी चाहिए, यहां पर इंप्लीमेंट होगा ही होगा ऐसा नहीं बोला गया है। आगे चलकर जब भी टाइम सही रहेगा यहां पर उसको इंप्लीमेंट कर देना चाहिए। लेकिन ध्यान रखिएगा, यहां पर जब हम Uniform Civil Code की बात करें तो वैसे तो पूरे देश के पर्सपेक्टिव से देखा जाता है, लेकिन क्योंकि यह सिर्फ उत्तराखंड के द्वारा लाया जा रहा है तो अगर यह पास हो जाता है तो वो सिर्फ उत्तराखंड में ही लागू होगा। लेकिन इसके साथ साथ कई लोग ये भी कह सकते हैं कि सर यहां पर बहुत सारे सिविल मैटर्स में तो ऑलरेडी यूनिफॉर्मिटी है। बिल्कुल सही बात है। अगर आप देखोगे बहुत से सिविल मैटर्स ऐसे हैं जैसे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हो गया, सिविल प्रोसीजर कोड हो गया, गुड्स एक्ट हो गया, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी हो गया, पार्टनरशिप एक्ट हो गया, ये सब भी तो सिविल मामले हैं। तो वो मामलों में ऑलरेडी यूनिफॉर्मिटी है हमारे देश के अंदर। लेकिन इसमें क्या किया गया है, ये अलग-अलग सरकार ने अमेंडमेंट्स लाए हैं, बहुत सारे हंड्रेड्स ऑफ अमेंडमेंट आए हैं, कानून आए हैं, तब जाकर ये बदलाव हुआ है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया अभी भी बहुत सी ऐसी चीजें हैं जैसे मैरिज, डाइवोर्स, इस तरह की जो चीजें हैं उसमें यूनिफॉर्मिटी नहीं आई है। तो जब उसमें वो चीज लाने की जो बात कही जा रही है ना, उसी को कहा जाता है uniform civil code. In in fact इसके अलावा अगर आप देखोगे तो अलग-अलग राज्यों में भी मतभेद है। आपको याद होगा मोटर व्हीकल एक्ट 2019 जो आया था नितिन गडकरी जी के द्वारा जो लाया गया था, उसमें कुछ ऐसे राज्य थे जो कह रहे थे कि नहीं हम इसको इंप्लीमेंट नहीं करना चाहते हैं, इसमें दिक्कत है। तो इस तरह की भी प्रॉब्लम्स आती हैं कि राज्य के ऊपर जो है आपका डिपेंड करता है। और ये Uniform Civil Code की अगर हम बात करें ना तो वो आपका कॉन्करेंट लिस्ट में आता है, मतलब ऐसा नहीं है कि वो यूनियन लिस्ट में है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है जो चाहे जैसे करेगी वैसा ही होगा। यहां पर स्टेट का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। खैर अब हम आते हैं उत्तराखंड को लेकर कि उत्तराखंड में Uniform Civil Code को लेकर कब से चर्चा हो रही है, कब से डिमांड उठ रही है कि वहां पर वो लागू होना चाहिए। देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं 2014 में जो जनरल इलेक्शन हुआ था तो उत्तराखंड के अंदर जो बीजेपी है उन्होंने कहा था कि इनफैक्ट जो पूरी ओवरऑल बीजेपी अगर आप देखोगे 2014 में जब पीएम मोदी चुनाव लड़ने आए थे, गुजरात के उस समय सीएम थे, तो ओवरऑल बीजेपी की तरफ से उस समय बोला जा रहा था कि Uniform Civil Code हम लागू करना चाहते हैं। मतलब ये कैंपेन प्रॉमिस था बीजेपी की तरफ से। और यहां पर जो प्रॉमिस किया गया था उसमें बेसिकली यही कहा जा रहा था जो पर्सनल लॉज हैं रिगार्डलेस ऑफ रिलीजन, आप चाहे किस भी रिलीजन से बिलोंग करते हो, यहां पर मैरिज, इनहेरिटेंस, इस तरह से रिलेटेड जो चीजें हैं उसमें यूनिफॉर्मिटी लाएंगे। और क्या हुआ अल्टीमेटली 2022 का जो Uttarakhand का लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन हुआ था, उसमें स्पेसिफिकली बीजेपी ने कह दिया अपने घोषणा पत्र में कि हम Uniform Civil Code हम Uttarakhand के अंदर तो लाएंगे ही लाएंगे। तो इसी की वजह से क्या होता है कि जब बीजेपी ये चुनाव जीत जाती है 27 मई को यहां पर पांच मेंबर की committee which is led by former Supreme Court जज, मैंने आपको बताया था रंजना प्रकाश देसाई, उनके अंडर में पांच मेंबर की कमेटी बनाई जाती है और उनको बोला जाता है आप एक रिपोर्ट सबमिट करिए और साथ ही साथ जो बिल का ड्राफ्ट है उसको भी सबमिट करिए। तो यहां पर जैसे ही ये चीज अनाउंस होती है, जो अपोजिशन पार्टीज हैं उन्होंने इसका क्रिटिसिज्म भी किया था। कांग्रेस का कहना था कि देखिए जो बीजेपी है वो डेवलपमेंट एजेंडा को छोड़कर यहां पर जो कम्युनल हार्मनी को डिस्टर्ब करने वाली चीजें हैं, society को पोलराइज करने वाली चीजें हैं, वो यहां पर बीजेपी लाने की कोशिश कर रही है। खैर, अब हम आते हैं रिपोर्ट को लेकर। यहां पर जो पांच मेंबर की कमेटी बनाई गई थी उनको जो अपना रिपोर्ट है वो एक्चुअली नवंबर 2022 में ही सबमिट कर देना चाहिए था, लेकिन कई बार इनका जो डेडलाइन है वो एक्सटेंड कर किया गया। और मैं आपको बता दूं जून 2023 में भी बोला गया था चीफ मिनिस्टर के द्वारा कि यहां पर जो काम है, अ, कमेटी का वो ऑलमोस्ट पूरा हो गया है, लेकिन अभी तक वो रिपोर्ट सबमिट नहीं की गई थी। फाइनली अब आपको पता ही है कि 2024 का भी जनरल इलेक्शन आने वाला है, तो उसके जस्ट पहले Uniform Civil Code का जो रिपोर्ट है, मैंने आपको बताया जो कमेटी के द्वारा जो रिपोर्ट है वो अब फाइनली सेकेंड फरवरी को सबमिट कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि कमेटी के पास बहुत सारे सुझाव आए थे, करीब ढाई लाख के आसपास सजेशन कमेटी के पास आए थे और उसमें पब्लिक की तरफ से जो पब्लिक है उनको बोला गया था कि अगर आपको कोई सुझाव देना है तो आप दे सकते हो। तो ढाई लाख सजेशंस आए थे और इसमें अगर हम बात करें तो अलग-अलग माध्यम से, लेटर के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से, कुछ रिटर्न सजेशन आया था, ऑनलाइन पोर्टल पर भी आया था, इस तरह की चीजें भी देखने को मिली थी। और पिछले साल सितंबर में जो कमेटी है, ये जो पांच मेंबर की कमेटी है, इन्होंने 38 पब्लिक मीटिंग्स भी किए थे राज्य के अंदर और पब्लिक से सुझाव मांगा था, उनसे बातचीत की थी कि कैसे Uniform Civil Code के अंदर क्या-क्या चीजें आनी चाहिए, आपको क्या लगता है, तो वो सारी चीजें की गई हैं। तो अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि Uniform Civil Code आने से Uttarakhand के अंदर किन-किन चीजों पर बदलाव हो सकता है, मतलब ये जो रिपोर्ट है उसमें क्या-क्या चीजें हो सकती हैं। मैं आपको बता दूं जो कमेटी है वो मेनली जेंडर इक्वालिटी पर फोकस करने वाली है। बताया यह जा रहा है कि uniform personal laws for all people residing in the state, जिसके अंदर Uniform Civil Code क्या करेगा, मेन और वुमेन को इक्वली ट्रीट करने की कोशिश करेगा। जैसे आपने देखा होगा कई बार बता बोला जाता है ऐसा, स्पेशली जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनका कुछ ये कहना होता है कि जो मुस्लिम महिलाएं हैं वो चाहती हैं कि यहां पर जो कुछ चीजें हैं जैसे पॉलीगैमी हो गया इस्लाम के अंदर, इ-, इद्दत हो गया, हलाल हो गया, इस तरह की जो चीजें हैं उसको हटाना चाहिए। तो उसमें बदलाव करने के लिए यहां पर जो कमिटी है वो एक तरह से फोकस करने वाली है ताकि मेन और वुमेन दोनों को इक्वल राइट मिल सके। इसके साथ साथ यहां पर एक चीज ये भी बोला जा रहा है कि जो मैरिज का एज है वो उतना ही रखा जाएगा। अभी आपको पता है कि 18 इयर्स फॉर वुमेन है और 21 इयर्स फॉर मेन है, तो जो मिनिमम एज है फॉर मैरिज ये सेम ही रहने वाला है। लेकिन इसके साथ साथ एक और बदलाव हो सकता है और वो ये है लिव इन रिलेशनशिप का। देखिए यहां पर रिसेंटली कई ऐसी खबरें आई हैं और कई बार ये बोला जाता है कि लोग लिव इन रिलेशनशिप में तो आते हैं लेकिन अल्टीमेटली मामला कई बार कोर्ट में चला जाता है। वहां पर जब उनके बीच में प्रॉब्लम्स होती हैं तो वो कोर्ट में जाते हैं। कई बार जो आरोप है ये भी लगा दिया जाता है कि जो लड़का है उसने जबरदस्ती किया, फिर इस तरह की जो भी चीजें होती हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हुआ है लिव इन रिलेशनशिप को लेकर, तो उसको देखते हुए Uniform Civil Code ये सजेस्ट करने वाला है एक तरह से कि यहां पर मैंडेटरी हो जाएगा उनको डिक्लेयर करना। अगर कोई भी पर्सन, मतलब अगर आपने शादी नहीं किया है एक दूसरे से, तो अगर आप फिर भी साथ में रह रहे हो, लिव इन रिलेशनशिप उसी को कहते हैं, तो यहां पर आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा, सरकार को बताना पड़ेगा कि आपका लिव इन रिलेशनशिप इस दिन से स्टार्ट हुआ, और जब अगर आपका मान लो लिव इन रिलेशनशिप टूटता है तो आपको टर्मिनेशन के बारे में भी बताना पड़ेगा, ताकि वहां पर रिकॉर्ड रहे, पता रहे कि हाँ ये लिव इन रिलेशनशिप में है। जैसे शादी होता है उतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा, लेकिन एटलीस्ट बताना पड़ेगा ये होने वाला है एक बड़ा बदलाव। खैर अगर अगर Uttarakhand के अंदर Uniform Civil Code आता है तो आगे के राज्यों का क्या, what about other states? मैं आपको बता दूं ये अगर यहां से पास हो जाता है तो हो सकता है बहुत जल्द गुजरात और आसाम में भी आपको Uniform Civil Code देखने को मिल सकता है। स्पेशली गुजरात गवर्नमेंट ने, मैं आपको बता दूं, 2022 में यूसीसी को देखते हुए एक कमेटी का गठन किया था, और इनफैक्ट आसाम के जो चीफ मिनिस्टर है हिमंत बिस्वा शर्मा, उन्होंने रिसेंटली आसाम का जो करीमनगर इलाका है वहां पर एक हिंदू एकता यात्रा निकालते हुए बोला था कि हम स्ट्रांगली फेवर करते हैं Uniform Civil Code को लेकर। तो और भी कई राज्यों में इसका रिपरकशन इफेक्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन जाने से पहले मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा देता हूं, देश में सिर्फ इकलौता कोई ऐसा राज्य है जहां पर यूसीसी लागू हो रखा है, वो है आपका गोवा। अब देखो गोवा में क्या केस था आपको पता ही है, वहां पर पोर्चुगीज का शासन था पहले, पोर्चुगीज जो है उन्होंने लिया हुआ था गोवा, जो हमारा एरिया है। तो डेढ़ सौ साल पहले पोर्चुगीज ने क्या किया था, जो सिविल कोड है that is Portuguese civil code, उसको इंप्लीमेंट किया था डेढ़ सौ साल पहले। और आपको याद है 1961 में लिबरेट हो जाता है गोवा, पूरी तरह से भारत का पार्ट बन जाता है। तो जब ये पूरी तरह से भारत का पार्ट बना 1961 में, तब भी जो ये वाला पीसीसी था that is Portuguese civil code, उसी को ही अभी भी इंप्लीमेंट किया हुआ है। मतलब अभी भी गोवा में आपको वो चीज देखने को मिलेगी, और इसीलिए कहा जाता है गोवा इकलौता राज्य है जहां पर आपको Uniform Civil Code देखने को मिलता है। अब देखते हैं क्या होता है Uttarakhand में, बहुत इंपॉर्टेंट कदम होगा, क्योंकि अगर ये चीज होता है अल्टीमेटली तो ये हो सकता है कि एक लहर सी आ जाए पूरे देश में, इस तरह की चीजें इंप्लीमेंट हो। आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो दो स्टेटमेंट है यहां पर फंडामेंटल ड्यूटीज और डीपीएसपी से रिलेटेड, आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।